पिता परमेश्वर और प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबको शाम का नमस्कार। आप सबका स्वागत है आज के bible study की इस क्लास में, लेसन नंबर 45 जो हम जारी रखेंगे। लेसन नंबर 45 चर्च का इतिहास, जो अभी तक हम देख चुके वो है वो सात कलीसियाएं। उन सात कलीसियाओं का समय कि कौन से समय से कौन से समय तक कौन सी कलीसिया थी, और उन सात कलीसियाओं के विषय में प्रभु यीशु मसीह ने जो मत्ती तेरहवें अध्याय में दिए दृष्टांत। आज हम जाएंगे तीसरे और अंतिम पड़ाव में, और वो है इन सात कलीसियाओं के लिए चुने गए सात स्वर्गदूतों के बारे में, जिसके विषय में हमने पढ़ा था प्रकाशित वाक्य एक सोलह में कि वह अपने दाहिने हाथ में सात तारे लिए हुए था और उसके मुख से तेज दो तारी दो धारी तलवार निकलती थी। तो ये किसकी बात हो रही है? प्रभु यीशु मसीह। प्रभु यीशु मसीह के हाथ में कितने तारे? सात तारे। और इस वचन का अनुवाद जब हम देखते हैं बीसवें वचन में, प्रकाशित वाक्य एक का बीस वचन, तो वो सात तारे जो प्रभु के हाथ में थे वो है सात कलीसियाओं के स्वर्गदूत। तो मतलब प्रभु की अगर सात कलीसियाएं थी तो उन सात कलीसियाओं के लिए सात स्वर्गदूतों को चुना, यानी कि एक एक कलीसिया का एक एक स्वर्गदूत। अब ये स्वर्गदूत, ये जो शब्द है जिसे इंग्लिश में एंजल्स शब्द से हम जानते हैं, ये स्वर्गदूत शब्द जो हम समझते हैं, जो जानते हैं, हमें लगता है या हम समझते हैं स्वर्गीय सृष्टि या स्वर्गीय स्वर्गदूत। लेकिन स्वर्गदूत का एक्चुअल में जो शब्द इधर इस्तेमाल हुआ है वो है एग्लोज। ग्रीक भाषा का शब्द एग्लोज, ग्रीक भाषा का शब्द बत्तीस, जिसका मतलब होता है मैसेंजर, मैसेंजर संदेशा देने वाला, या सिंपल शब्दों में बोलने पास्टर, कलीसिया के लिए जो चुना गया पास्टर।
तो ये जो सात कलीसियाओं के जो सात स्वर्गदूत हैं, इसका मतलब है एक एक कलीसिया के लिए प्रभु ने जो पास्टर चुना, संदेशा देने वाला चुना, और वो उसने जो संदेशा दिया वो बड़ा खास संदेशा था, वही उस कलीसिया का अगुआ था, पास्टर था। तो चलो एक एक करके देखेंगे इन सात खास चुने हुए पात्रों के बारे में जिनको प्रभु ने इस काम के लिए चुना। तो सबसे पहली कलीसिया जो थी एफेसस, जिसका समय था तैतीस ईस्वी से लेकर तैतीस ईस्वी से लेकर सत्तर ईस्वी तक, मैंने लिखा हुआ है तो हम देख सकते हैं जी। तो पहली कलीसिया एफेसस की कलीसिया, तो थोड़ा बड़ा कर लें, कंट्रोल एस, ठीक है। एफेसस की कलीसिया के लिए चुना हुआ स्वर्गदूत कौन सा था? तो जब हम पहली कलीसिया की ओर नजर मारते हैं तो देखते हैं कि सबसे ज्यादा सत्य किसके द्वारा प्रकट हुआ एफेसस की कलीसिया में। एफेसस की कलीसिया यानी कि तैतीस ईस्वी से लेकर सत्तर ईस्वी के दौरान सबसे ज्यादा सत्य किस स्वर्गदूत से प्रकट हुआ? वो और कोई नहीं, सॉरी, किस मैसेंजर से प्रकट हुआ या किस अगुए से प्रकट हुआ? तो याद रखिए ये तैतीस ईस्वी का समय प्रेरितों का समय था, और उस समय सबसे ज्यादा जिसने आ, सत्य प्रकट किया उसके बारे में आप जानते हैं, लेकिन कभी ध्यान नहीं दिया होगा। बाइबल का चौदह किताब उसके द्वारा लिखी गई, जिसका नाम था पहला सॉरी प्रेरित पौलुस।
तो प्रेरित पौलुस हैं पहले स्वर्गदूत या मैसेंजर जिनको चुना गया पहली कलीसिया का अगुवाई करने के लिए, जो थी एफेसस की कलीसिया। चौदह नए नियम में चौदह किताबें इनके द्वारा लिखी गई। इब्रानी, इब्रानिया की पत्री तक इनकी लिखत है, ठीक है। और इनके विषय में हम पढ़ते हैं इब्रानियों, सॉरी रोमियो ग्यारहवां अध्याय चौदह वचन में, रोमियो ग्यारह चौदह,
ताकि किसी रीति से मैं अपने कुटुंबियों से जलन करवाकर उनमें से कई एक का उद्धार कराऊं।
तो ताकि किसी रीति से मैं अपने कुटुंबियों से जलन करवा कर उनमें से किसी एक का उद्धार करवाऊं। तो प्रेरित पौलुस जो है शारीरिक रूप से इब्रानी थे और प्रेरित पौलुस का लिखने का तरीका बड़ा गहरा था और प्रेरित पौलुस को क्या बोलते हैं, लॉ के बारे में नॉलेज भी बहुत ज्यादा थी। स्कॉलर था प्रेरित पौलुस, इसीलिए प्रेरित पौलुस की पत्रियां न खाली क्रिश्चियंस बल्कि राधा स्वामी को मानने वाले भी प्रेरित पौलुस को बड़ा अप्रिशिएट करते हैं, उसकी लिखतों को पढ़ते भी हैं। तो पहला जो मैसेंजर प्रभु के द्वारा चुना गया कलीसिया में, पहली कलीसिया की अगुवाई करने के लिए, वो है प्रेरित पौलुस, जिसके बारे में प्रभु ने खुद गवाही दी। क्या बोला था प्रेरितों के काम नौ पंद्रह में?
परंतु प्रभु ने उससे कहा, तू चला जा, क्योंकि ये तो अन्य जातियों और राजाओं और इजराइलियों के सामने मेरा नाम प्रकट करने के लिए मेरा चुना हुआ पात्र है।
तो देखिए, प्रेरित पौलुस प्रभु यीशु मसीह के द्वारा चुना हुआ पात्र था और यही चीज को पहला कुरिन्थियों नौवां अध्याय एक और दो वचन में वो बता रहे हैं।
क्या मैं स्वतंत्र नहीं? क्या मैं प्रेरित नहीं? क्या मैंने यीशु को जो हमारा प्रभु है नहीं देखा? क्या तुम प्रभु में मेरे बनाए हुए नहीं? यदि मैं औरों के लिए प्रेरित नहीं, फिर भी तुम्हारे लिए तो हूँ, क्योंकि तुम प्रभु में मेरी प्रेरिताई पर छाप हो।
देखिए, तुम प्रभु में मेरी सेवकाई का की शाप हो। तो प्रेरित पौलुस बार बार अपने आप को स्थापित कर रहा है प्रेरित करके, चेला नहीं, अपोसल। अपोसल और डिसाइपल में मैंने बताया आपको फर्क होता है। अपोसल बारह ही है, डिसाइपल्स हम सब हैं। और इस बात को दोबारा से पढ़ लेते गलातियों एक एक में।
पौलुस की जो ना मनुष्य की ओर से और ना मनुष्य के द्वारा, वरन यीशु मसीह और परमेश्वर पिता के द्वारा, जिसने उसको मरे हुओं में से जिलाया, प्रेरित है।
जी, तो प्रेरित पौलुस क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? मैं अपोसल हूं, प्रेरित पौलुस अपोसल है, मनुष्यों के द्वारा नहीं, मनुष्यों के बिना और प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। तो मतलब ना तो मुझे चुनने वाले मनुष्य हैं, मतलब मनुष्यों के द्वारा नहीं। आपको पता हो जब यहूदा गिर गया तो प्रेरितों ने जिनको चुना था उसका नाम था मतियास। तो प्रेरित पौलुस बोलते कि प्रभु का बारहवां अपोसल जो है वो मनुष्यों के द्वारा नहीं चुना जाएगा, यानी कि वो बाकी ग्यारह के द्वारा नहीं चुना जाएगा और ना ही मनुष्यों के तरीके से चुना जाएगा, प्रभु खुद चुनेंगे। और प्रभु ने प्रेरित पौलुस को चुना। ये हमने पढ़ लिया गलातियां नौ, सॉरी प्रेरितों के काम नौ पंद्रह में। तो प्रेरित पौलुस है वो बारहवां चेला जिसने यहूदा की जगह ली, प्लस पहला स्वर्गदूत पहली कलीसिया के लिए, पहला मैसेंजर पहली कलीसिया के लिए सबसे ज्यादा सत्य प्रकट किया प्रेरित पौलुस ने। तो इसमें कोई शंका शंका की गुंजाइश नहीं है, कोई शक नहीं। ठीक है, आगे चलते हैं दूसरे कलीसिया के मैसेंजर की ओर, दूत की ओर। ये दूसरी कलीसिया के लिए जिसने अगुवाई की, जो अगुआ बना, वो कौन था? वो था प्रभु का सबसे प्यारा चेला यूहन्ना। क्योंकि सत्तर ईस्वी तक पहुँचते पहुँचते सारे प्रेरित प्रभु के मर चुके थे, एक ही प्रेरित बाकी बचा था। तो सत्तर स्मरना की कलीसिया का समय था, जो कलीसिया दूसरी थी स्मरना की कलीसिया, सत्तर ईस्वी से शुरू होकर तीन सौ तेरह ईस्वी तक। और यहाँ पर खाली एक ही प्रेरित बचा था, वो कौन था? वो था जिससे प्रभु बहुत प्यार रखते थे, यूहन्ना इक्कीस का बीस में, है ना। ये प्रभु यीशु मसीह किससे बहुत प्यार करते थे? यूहन्ना से, क्योंकि यूहन्ना उम्र में बहुत छोटा था। तो इस समय के दौरान एक ही चेला बचा, प्रेरित बचा, और वो था चेल, चेला यूहन्ना। और इसका सबसे बड़ा सबूत है प्रकाशित वाक्य की किताब। इतनी गहरी किताब और पूरा फ्यूचर जिसमें बता दिया गया। और यूहन्ना ही है जिसने प्रभु यीशु मसीह और पिता परमेश्वर के रिश्ते के बारे में बहुत डिटेल में लिखा। उसी ने उसी ने ही प्रकट किया क्या? आद में शब्द था, शब्द परमेश्वर के संग था और शब्द परमेश्वर था, है ना। तो यूहन्ना है वो दूसरा चेला जिसके द्वारा प्रकाशित वाक्य भी लिखा गया, और दूसरी कलीसिया की अगुवाई के लिए जिसको चुना गया स्वर्गदूत के तौर पर स्मरना की कलीसिया के लिए, वो था चेला यूहन्ना। लगभग निन्यानवे ईस्वी के करीब यूहन्ना की डेथ हुई है, मतलब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, बट यही आ, समय के नजदीक। और एक ही ऐसा प्रेरित जो स्वाभाविक मृत्यु मरा, ठीक है। तो वो दूसरा चेला, सॉरी दूसरा दूसरा मैसेंजर जो है कलीसिया के लिए, वो स्मरना की कलीसिया के लिए कौन? यूहन्ना। पहला अपोस्टल पॉल, दूसरा अपोस्टल जॉन, तीसरा कौन? परगमोस की कलीसिया 313 ईस्वी से लेके ग्यारह सौ सत्तावन ईस्वी तक। ये, ये वो समय था जिसमें शैतान जो था पूरी तरह बीज बो चुका था, ठीक है। शैतान कलीसिया के अंदर पूरी तरह बीज बो चुका था और गलत शिक्षा गलत शिक्षा जो थी वो इसमें दाखिल हो चुकी थी, कलीसिया में दाखिल हो चुकी थी। और आपको मैंने जब मसीह विरोधी की क्लास हमने की थी उसमें बताया था कि एक कॉन्स्टेंटीन करके रोमन बंदा था जिसने एक, एक मीटिंग अरेंज की, एक डिबेट अरेंज किया 325 ईस्वी के करीब। और वो डिबेट था, उस डिबेट का नाम था नाइस, एन आई सी ई। और उसमें उसने क्या बोला, सॉरी नाइस एक जगह थी जहां पे ये डिबेट हुआ 325 ईस्वी में। उस डिबेट का थीम था कि क्या प्रभु यीशु मसीह और पिता अलग-अलग हैं या एक ही है। और उसका आधारित वचन चुना गया ये, मैं और मेरा पिता एक है। अब इस डिबेट में यह साबित होना था कि क्या प्रभु यीशु मसीह ही पिता है या पिता कोई और है। तो एक एरियस नाम का बंदा था, A R I U S, Arius नाम का बंदा था जो इस डिबेट में शामिल था। और इस एरियस नामक बंदा जो बुजुर्ग था उसने सत्य की रोशनी को प्रकट किया और इसका डिबेट था अथनेस, अथानेसियस ऐसे करके नाम था बंदे का, जो छोटा था। उसने बोला नहीं पिता और पुत्र एक हैं, लेकिन एरियस बोला नहीं आ, ये अलग अलग हैं, पिता अलग है पुत्र अलग है। तो एरियस का आर्ग्यूमेंट था, उसने बोला कि पिता पिता है, पुत्र पुत्र है, ये दोनों अलग अलग हैं। इसका मतलब पिता पुत्र से पहले था, जब पुत्र था भी नहीं तब पिता था।
और पिता ने ही पुत्र को बनाया और सारी सृष्टि को रचा। मतलब प्रभु यीशु मसीह को रचने वाले वो हैं। तो ये एरियस का आर्ग्यूमेंट था, लेकिन अथेनियस जो था उसने इस बात को स्वीकार नहीं किया और उसने बोला नहीं, ये दोनों में एकता है। और इनफैक्ट शिक्षा उधर से निकली ट्रिनिटी की, पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा, ये तीन अलग अलग एंटिटीज हैं। तो ये जो एरियस नामक बंदा था ये लीबिया से था, एक टीचर था मिस्र में, जहां पे शुरुआती कलीसिया भी थी। लेकिन इस डिबेट में जो रिजल्ट स्वीकार किया गया वो ये कि पिता और पुत्र एक ही हैं, और एरियस के आर्ग्यूमेंट को झुठला दिया गया। और तब से ऑब्वियसली मैंने बोला आपको, ये कॉन्स्टेंटीन पहले रोमन था जिसने क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट किया, और रोमन कैथोलिक कलीसिया का उधर से विस्तार होना शुरू हुआ, और रोमन कैथोलिक कलीसिया से चलाई ये शिक्षा कि पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा एक ही है, ट्रिनिटी है, त्रिदेव है, तीन परमेश्वर हैं, आ, लेकिन ये तीनों एक हैं, ऐसा शिक्षा स्थापित हुआ। तो एरियस इस बात का विरोध करता रहा उस समय, और एरियस की आज के, जिसे आप टर्की में क्या बोलते हैं उस जगह का नाम, बड़ी फेमस, टर्की में बड़ी फेमस जगह जहां घूमने जाते, इस्तानबुल। आज जो इस्तानबुल है उस वक्त कॉन्स्टेंटिनोपल था। टर्की में एकदम से एरियस की डेथ हुई और पता चला कि उसको जहर दी गई थी। प्रभु यीशु मसीह एरियस के विषय में प्रकाशित वाक्य में बोलते हैं, मेरा वफादार विश्वास योग्य साक्षी मार्टर। मार्टर कौन होता है? जो शहीद होता है। तो ये दूसरे तीसरी कलीसिया के स्वर्गदूत के बारे में जो साक्षी है कि ये मेरा वफादार साक्षी जो मेरे लिए शहीद हुआ। तो ये एरियस था, तीसरी कलीसिया का जो दूत एरियस था, जिसने खुलकर रोमन कैथोलिक कलीसिया के इस शिक्षा का विरोध किया।
चौथा जो कलीसिया का स्वर्गदूत या थायत्रा की कलीसिया जो शुरू होती है ग्यारह सौ सत्तावन से चलती है तेरह सौ सत्तासठ तक। इस कलीसिया का जो चुना गया मैसेंजर था उसका नाम था पीटर वॉल्डो। पीटर वॉल्डो। चौथी कलीसिया का समय वो समय था जब रोमन कैथोलिक कलीसिया मसीह विरोधी संगठन पूरी पावर में था, और इस समय जिस मैसेंजर को प्रभु ने चुना, जिस दूत को प्रभु ने चुना कलीसिया की अगुवाई करने के लिए, सच्चाई प्रकट करने के लिए, वो उसी शहर से था जहां पोप संगठन का सेंटर था, वो था फ्रांस, और उसका नाम था पीटर वॉल्डो। पीटर वॉल्डो एक बड़ा अमीर व्यापारी था दक्षिण फ्रांस से, और ऐसे कुछ बातचीत चल रही थी, एक मीटिंग चल रही थी जिसमें एक बंदा अचनचेत गिरा और मर गया। इस वाक्य ने पीटर वॉल्डो को अंदर से झिंझोड़ दिया, हला दिया, हिला दिया, डर डर पैदा कर दिया कि ये मृत्यु क्या है, ये मृत्यु की सजा क्या है। बहुत अमीर था, सोचना शुरू किया और पछतावा किया, अपने जीवन को बदला, अपना जो भी धन संपत्ति थी गरीबों गरीबों में बांटकर इसने भक्ति को चुना, भक्ति ढूंढनी शुरू की। सीखने का उत्साह पैदा हुआ और सिखाने का उत्साह भी पैदा हुआ। यहां तक कि उसने कैथोलिक कलीसिया के याचकों को नौकरी पे रखा। उस याचक का नाम था स्टेफनास दे इवास, के बाइबल को ट्रांसलेट कर फ्रेंच में, लतीनी भाषा में थी बाइबल, अपने पैसे देकर उसको हायर करके इसने बाइबल को फ्रेंच भाषा में, सबसे पहले फ्रेंच भाषा में अनुवाद हुआ था बाइबल का लतीनी भाषा से।
और जब अनुवाद हुआ उसने बहुत सारे अंतरों को नोटिस किया कि कैसे रोमन कैथोलिक कलीसिया के जो विश्वास हैं वो प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाओं से मिलते जुलते ही नहीं है। फिर उसने अपना बिजनेस बिजनेस छोड़कर, जैसे मैंने बोला, गरीबों में संपत्ति बांटकर सिखाने में लग गया और इसके फॉलोअर्स को बोला गया वॉल्डनीज, वॉल्डनेसिस, पीटर वॉल्डो वॉल्डनेसिस। इसने बहुत काम किया और रोमन कैथोलिक कलीसिया का विरोध पीटर वॉल्डो के द्वारा ही शुरू हो गया, क्योंकि उसने नोटिस कर लिया कि कैथोलिक कलीसिया प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाओं से बहुत दूर है और कुछ और ही विश्वासों को प्रकट कर रही है। तो मार्टिन लूथर से पहले ही ये काम शुरू हो गया। इस तरीके से पीटर वॉल्डो के एफर्ट्स की वजह से प्रोटेस्टेंट एक क्रांति यूरोप में फैली, यूरोप में सत्य गया और लतीनी भाषा से फ्रेंच भाषा में बाइबल अनुवाद हुई और उसके बाद ऑब्वियसली इंग्लिश में भी हुई। पीटर वॉल्डो बोहेमिया नामक जगह में अपने अंतिम समय में रहा और ग्यारह सौ उनासी में उसकी मृत्यु हो गई, ग्यारह सौ उनासी। तो थायतरा की कलीसिया के लिए प्रभु यीशु मसीह ने जिसको चुना वो था पीटर वॉल्डो। अब इसके चौथी कलीसिया के विषय में आप देखिएगा दृष्टांत, उसमें क्या बोला, एक अमीर को एक मोती मिला, उसने धन संपत्ति बेचकर उस मोती को खरीद लिया। तो ये पीटर वॉल्डो था, ठीक है। पांचवी कलीसिया सरदिस, सरदिस की कलीसिया तेरह सौ सतासठ से लेके पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक, और इसके लिए जो जिसको चुना गया एज ए मैसेंजर, कलीसिया का अगुआ, मैसेंजर, पास्टर, वो था ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का एक टीचर। इंग्लैंड में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में से एक टीचर जिसको जिसको क्या बोल सकते हैं, रेफॉर्मेशन के पहले का तारा भी बोल सकते हैं। इसका नाम था जॉन वाइक्लिफ। जॉन वाइक्लिफ बहुत बोल्ड रिफॉर्मर था, मतलब क्रांति को लेकर बड़ा इसके विचार क्लियर थे। इसने बाइबल को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, फ्रेंच से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया और बाइबल को प्रोपेगेट किया, मतलब सत्य को फैलाना शुरू किया। इसके फॉलोअर्स को लोलार्ड बोलते थे, लोलार्ड्स। लोलार्ड शब्द जर्मन भाषा का शब्द लोलिन से, लोलिन से आता था, जिसका मतलब होता है, लोलिन का मतलब होता है धीरे धीरे गाना। तो जॉन वाइक्लिफ ने क्या किया, जो गरीब उस वक्त याचक लोग थे उनको इस्तेमाल करके सुसमाचार का मैसेज यूरोप के हिस्सों में पहुंचाना शुरू किया। जैसे मैंने बोला, इंग्लिश में बाइबल को भी ट्रांसलेट करवाया और पवित्र शास्त्र को, बाइबल को कॉमन लोगों तक लेके गया। बहुत इंटेलिजेंट था, समझदारी में बहुत क्लैरिटी थी, सत्य को लेकर बहुत बोल्ड था और रेफॉर्मेशन क्रांति का मॉर्निंग स्टार जिसे बोल लो, इधर से एक्चुअली शुरू हुई थी क्रांति, जो बाद में प्रोटेस्टेंट रूप ले गई 1517 में। तो पांचवी कलीसिया सरदिस की कलीसिया का जो चुना हुआ मैसेंजर है उसका नाम था, उसका नाम था क्या? जॉन वाइक्लिफ। छठी कलीसिया का चुना हुआ स्वर्गदूत मैसेंजर फिलाडेल्फिया, और इसके बारे में कोई शक नहीं होनी चाहिए, और कोई नहीं, जर्मनी से चुना गया एक बंदा जिसका नाम था मार्टिन लूथर। मार्टिन लूथर जिसने 90 से ऊपर थीसिस लिख दिए रोमन कैथोलिक कलीसिया के विरुद्ध, सारी गलतियों को रोमन कैथोलिक कलीसिया में की जाने वाली प्रैक्टिसेस का खंडन किया और खुलकर विरोध किया।
1508 ईस्वी में विटनबर्ग की एक यूनिवर्सिटी में टीचर था और 1546 तक यही उसकी पोजीशन थी। 1511 में चर्च में गया, सॉरी, रोम की एक कलीसिया में गया पापों की क्षमा प्राप्त करने के लिए, और उधर देखा लोग कैसे पैसे लेके अलग-अलग चीजें लेकर पापों की क्षमा करवाने के लिए लगे पड़े हैं, अपने पापों के उसमें डूबे हुए हैं, क्षमा चाहिए, याचकों से अलग-अलग रिक्वेस्ट कर रहे हैं। इसने सोचना शुरू किया, ये क्या, और इसको मिला ये वचन, कौन सा? रोमियो 1:17, पढ़िए।
क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिकता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रकट होती है, जैसा लिखा है, विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा।
तो जब उसको ये, ये वचन उसने पढ़ा और समझा, उसको समझ में आया, यार पापों की क्षमा चाहिए, वो तो प्रभु पे विश्वास करने से मिलती है, ये सब जो चल रहा है ये क्या है? तो उसने इस बात का खंडन किया। 1520 ईस्वी में मार्टिन लूथर ने पेपल बुल पब्लिकली जलाया, पब्लिकली जलाया, और उधर से शुरू हुई प्रोटेस्टेंट मूवमेंट, पोप के संगठन के विरोध की क्रांति, और इनकी शिक्षाओं का शुरू हुआ खंडन। तो कैथरीन वोन बोरा करके एक बंदी थी जिसके साथ इसकी शादी हुई, जो पहले नन थी, नन थी जिसने मार्टिन लूथर के साथ शादी की और बहुत उसने मदद की इसकी। बहुत विरोधता हुई मार्टिन लूथर की रोमन कैथोलिक कलीसिया के द्वारा, और उसको फादर ऑफ रेफॉर्मेशन बोलते हैं। रोमन कैथोलिक लोग मार्टिन लूथर का नाम भी सुनना पसंद नहीं करते थे, बहुत नफरत करते हैं रोमन कैथोलिक, जो इतिहास जानते हैं कि ये आ, मार्टिन लूथर कौन था। जी, तो मार्टिन लूथर था सातवीं कलीसिया का, सॉरी छठी कलीसिया का चुना हुआ मैसेंजर या स्वर्गदूत या दूत। अब आते हैं ये जिस कलीसिया में हम हैं, लाउडेसिया की कलीसिया। लाउडेसिया की कलीसिया, प्रभु की मौजूदगी की कलीसिया, इस कलीसिया का चुना हुआ पात्र, चुना हुआ मैसेंजर कौन है? बहुत लोगों ने क्लेम किए लाउडीसिया की कलीसिया के विषय में, लाउडीसिया की कलीसिया के स्वर्गदूत या मैसेंजर के विषय में बड़े लोगों ने क्लेम किए, लेकिन एक्चुअल में ये कौन है? ये प्रभु की वापसी, प्रभु जब वापस आ चुके हैं तब का मैसेंजर है। तो प्रभु ने किसको चुना वो भी बड़ा खास था, और जिसके विषय में प्रभु की गवाही देखो क्या है, मत्ती चौबीसवां अध्याय पैंतालीस वचन में।
अतः वह विश्वास योग्य और बुद्धिमान दास कौन है जिसे स्वामी ने अपने नौकर चाकरों पर सरदार ठहराया कि समय पर उन्हें भोजन दे।
एक और वचन चौबीस का सैंतालीस, छियालीस सैंतालीस आगे इसी का ही।
धन्य है वह दास जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ, वह उसे अपनी सारी संपत्ति पर अधिकारी ठहराएगा।
तो ये प्रभु बोल रहे हैं कि वो दास जब स्वामी आ जाता है और उसको जब स्वामी आके देखे और अपने दास को काम करते पाए तो क्या ही अच्छी बात है। तो प्यारे भाई और बहनों, आज उस शख्स का नाम आपके सामने प्रकट करने जा रहे हैं जिस शख्स के द्वारा प्रकट की गई शिक्षाओं को आज तक आप सुनते आए हैं, और वो है, उसका नाम है चार्ल्स टेज रसल। सातवीं कलीसिया के लिए चुना गया पात्र जिसका नाम है चार्ल्स टेज रसल, अमेरिका से संबंध, मतलब अमेरिका से थे ब्रदर चार्ल्स टेज रसल, जिसके बारे में प्रभु ने गवाही दी है फेथफुल एंड वाइज सर्वेंट, वफादार और विश्वास योग्य और समझदार सेवक। चार्ल्स टेज रसल को जब आप गूगल करो जाकर तो उनका नाम जोड़ा जाता है जेडब्ल्यू के साथ, लेकिन नहीं, चार्ल्स टेज रसल के द्वारा जो मूवमेंट, जो चार्ल्स टेज के फॉलोअर्स का नाम है वो है बाइबल स्टूडेंट्स।
तो आज हम आपको बताते हैं, हम अपने आप को बाइबल स्टूडेंट्स बोलते हैं, ठीक है। ये जो जे डब्ल्यू है, ये इसका जो यहोवा विटनेस जिसे आप बोलते हैं, इसका फाउंडर जो था जोसेफ रदरफोर्ड, वो चार्ल्स, ब्रदर चार्ल्स टेज रसल के अंडर काम करता था। और ब्रदर चार्ल्स टेज की डेथ के बाद जो उनकी पोजीशन ली जोसेफ रदरफोर्ड ने ली थी, और उसने एक नई मिशन चलाई जिसका नाम था यहोवा विटनेस। लेकिन बहुत सारी शिक्षाओं के साथ कॉम्प्रोमाइज कर गए। तो ब्रदर चार्ल्स टेज रसल एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, अपना सब कुछ उन्होंने सत्य के लिए दे दिया, अंधकार की रोशनी से सत्य प्रकट करके लेके आए। अपने पूरे जीवन काल में डेढ़ लाख से लग के लगभग पेज लिख दिया उन्होंने। उनके बारे में जानने के लिए बहुत कुछ है, और खास करके ये जो दिव्य योजनाओं का चार्ट है ना, किधर गया चार्ट? नहीं है चार्ट। ये दिव्य, ये जो हबक्कूक दो दो को चार्ट के रूप में कन्वर्ट करना, परमेश्वर की योजना को ड्राइंग रूप में बना देना, ये चार्ल्स टेज रसल का काम है, जिसने दर्शन को लिख दिया। छह वॉल्यूम्स लिखे उन्होंने, छह वॉल्यूम्स, और उनके विषय में हेजिकियल में भी गवाही है। पढ़िए हेजिकियल नौ तीन।
तब इज़राइल के परमेश्वर का तेज करूबों पर से, जिनके ऊपर वह रहा करता था, भवन की डेवढ़ी पर उठ आया था, और उसने उस सन के वस्त्र पहने हुए पुरुष को, जो कमर में दवात बांधे हुए था, पुकारा।
तो कमर में दुआत बांधे हुए जो था उसको पुकारा, ठीक है। ये और कोई नहीं, इसकी आपको फोटो मिल जाएगी। सबसे ज्यादा बाइबल की शिक्षाओं में लिखने वाला बंदा जिसका नाम था चार्ल्स टेज रसल। बहुत काम किया इन्होंने अठारह सौ उनासी से लेकर उन्नीस सौ सोलह तक। उन्नीस सौ सोलह में उनकी डेथ हुई, और यही थे वो ब्रदर जिन्होंने डिस्कवर किया कि प्रभु यीशु मसीह का आगमन अठारह सौ चौहत्तर में हो चुका है।
ढाई लाख डॉलर उस समय इनकी संपत्ति थी, ढाई लाख डॉलर। अठारह सौ में सत्तर की बात कर रहा हूं, जो सब कुछ बेचकर इन्होंने सत्य में दे दिया। और जिस दिन डेथ हुई जेब में खाली पांच डॉलर थे। इनके विषय में आपको बहुत कुछ बताएंगे। इनकी पूरा बिजनेस साढ़े तीन लाख डॉलर का था, वो सारे का सारा इन्होंने मिनिस्ट्री में लगा दिया। जरा सोच लो, उस वक्त साढ़े तीन लाख डॉलर, आज की वैल्यू जरा सोच लो कितनी होती। दुनिया के टॉप पचास अमीरों के बीच में होते आज ब्रदर रसल, अगर आज की वैल्यू से आप देखो तो। बहुत जगह गए, इंडिया में भी आए। इंडिया में ये वाराणसी, बनारस नहीं हरिद्वार, हरिद्वार में भी आके प्रचार किया। पूरे वर्ल्ड में गए हैं, घूमे हैं, प्रचार किया है। सदर्न इंडिया में आए हैं। सदर्न इंडिया में इनके नाम का एक गांव है, मतलब एक छोटा सा कस्बा, उसका नाम है रसलपुरम। जरा सर्च करके देखिएगा रसलपुरम। जब आए थे हजारों की तादाद में लोग थे पीछे। जब निकलता था इनका काफिला ना, तो नामी कलीसिया थर-थर कांपनी शुरू कर देती थी। ठीक है, ट्रेन्स की ट्रेन्स भर के इनके साथ लोग चलते थे। ऐसी थी इनकी इंटेलेक्ट। और इतना कुछ लिखा है, इतना सच्चाई को सिंपल कर दिया है। आज आप सुन रहे हैं वो सच्चाइयां। ये सच्चाई मेरी नहीं, मेरे द्वारा डिस्कवर की नहीं, ये नहीं, ये नहीं है। ये सच्चाइयां जो आप सुन रहे हो, इनको प्रकट करने वाला faithful and wise servant brother Russell है। और हम अपने आप को बाइबल स्टूडेंट्स बोलते हैं। बाइबल स्टूडेंट्स कोई मिशन नहीं है। बाइबल स्टूडेंट नाम ही इसलिए दिया गया था कि हम बाइबल के स्टूडेंट्स हैं, बाइबल के विद्यार्थी हैं। हमें बाइबल पढ़ते रहना है, मरते दम तक उसी पर भरोसा करना है, वही पढ़ते जाना है। और इन स्वर्गदूतों के बारे में, इन मैसेंजर्स के बारे में, इन सात कलीसियाओं के बारे में एक पूरा अध्याय है जकरिया में, चार से ले चार से लेकर चौथा अध्याय एक से लेकर चौदह तक। तो प्यारे भाइयों और बहनों, और ज्यादा मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, आप खुद लेसन से थोड़ा पढ़ लीजिएगा। हम तीन हफ्ते हो गए इस लेसन पे चलते हुए। तो सिंपल शब्दों में ये सात कलीसियाएं का समय था। एफेसस की कलीसिया, जिसका स्वर्गदूत प्रेरित पौलुस, स्मरना की कलीसिया जिसका स्वर्गदूत प्रेरित यूहन्ना, परगमोस की कलीसिया जिसका स्वर्गदूत एरियस, थायत्रा की कलीसिया जिसका स्वर्गदूत पीटर वॉल्डो, सरदिस की कलीसिया जिसका स्वर्गदूत जॉन वाइक्लिफ, फिलाडेल्फिया की कलीसिया मार्टिन लूथर और सातवीं कलीसिया का स्वर्गदूत चार्ल्स टेज रसल। परमेश्वर ही अपने वचनों के साथ आप सबको आशीर्वाद दें। आप सबको निवेदन है कि लेसन को ध्यान से पढ़िए, सुनिए। अगर कोई शंका, अगर कोई प्रश्न हो तो जरूर पूछिए। परमेश्वर ही आप सबको आशीर्वाद करें। Thank you and Lord bless.